नमस्कार दोस्तों, Legal Eagle चैनल में मैं हूं राहुल सैफ, आपका स्वागत करता हूं। और मैंने जो आज टाइटल अपने थंबनेल यानी कि जो एक पोस्टर आपने देखा है, इसका टाइटल जो देखा है वीडियो का, उसको देखकर जब आप आए हैं तो मैं एक बात बता देता हूं कि इसके अंदर जो भी टाइटल में कहा गया है वो बात अक्षरशः सही है। मैं ये बात इसलिए कह रहा हूँ कि जनरली ऐसा होता है कि वीडियो में बड़ा चढ़ाकर लिख दिया जाता है टाइटल के ऊपर कि ये होगा वो होगा, और अंदर जाके पता लगता है कि फूला हुआ गुब्बारा दिखाया था और हवा निकली हुई है। नहीं, ऐसा बिल्कुल नहीं है। लास्ट तक वीडियो देखिएगा और आपको मज़ा आने वाला है, आपकी उम्मीद जग जाने वाली है। आपका टाइम बचाना और पैसा बचाना हमारा मेन टारगेट होता है, जिससे कि आप जल्दी से जल्दी केसेस से बाहर आएँ, क्योंकि ये एक बहुत बड़ी गंभीर समस्या बन चुकी है, अपराध के स्तर पर जा चुकी है ये चीज़। तो ये आप भी जानते हैं कि इस आपराधिक तरीके को रोकने के लिए बहुत अच्छे अच्छे तरीके Legal Eagle आपके लिए लेके आता रहता है। इससे पहले कि मैं आपको इस विषय में आगे कुछ बताऊं, मैं यही कहूँगा कि दोस्तों Legal Eagle की बात चली है तो मैं आपको बता दूं कि Legal Eagle अपने कोर्सेज में अभी भी ज्वाइनिंग ले रहे हैं। और इस कोर्स का स्पेशल जो बात है वो ये है कि आपको कोई क्लासरूम स्टडी नहीं कराई जाती, इंडिविजुअल आपके केस के पैटर्न को सेट करके उसका कोर्स बनाया जाता है, यानी इंडिविजुअल ट्रीटमेंट होता है। तो ये बहुत बड़ा फ़ायदा होता है। तो आपके केस से फोकस्ड स्टडीज़ इसमें चलती हैं, वो इसका एक स्पेशल अलग से कोर्स डिज़ाइन किया जाता है हर बार हर इंडिविजुअल के लिए। तो इसको ज्वाइन कीजिए और अपने केस में जल्दी से जल्दी फ़ायदा लेकर निकलिए। दूसरी चीज़ यह है कि अगर आपको फिर भी एक सिंपल कंसल्टेंसी लेनी है मुझसे, तो उसके लिए आप मेरे व्हाट्सएप नंबर पे जाके बात कर सकते हैं। ये पेड कंसल्टेंसी होती है और इसमें मैसेज डालकर फिर आप, आप पेमेंट करने के बाद मुझसे अपॉइंटमेंट ले सकते हैं। दोस्तों वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा, कमेंट करके जाइएगा और सब्सक्राइब करने में कंजूसी ना करें, सब्सक्राइब अभी कर लें और नोटिफिकेशन बेल ऑन कर दें। होता क्या है ये समझिए। अब देखिए, अक्सर पत्नियां जो हैं आपको छोड़कर जाकर घर बैठ जाती हैं, बैठी हुई हैं कई लोगों की, कई भाइयों की। अब उस स्थिति में क्या होता है कि पत्नी जो है उसको एक तरीके से घर वाले मिलकर मोटिवेट करते हैं आपके खिलाफ केस करने का, क्योंकि ईगो की प्रॉब्लम होती है। पर वो शुरुआत में नहीं कर रही होती, मगर या तो वो आपको हिंट दे देती है या उधर से धमकियां मिलनी शुरू हो जाती है, ये बात मान लो नहीं तो हम ये कर देंगे, ये बात मान लो नहीं तो हम ये कर देंगे। अब इसमें अगर आपका पत्नी का आचरण अच्छा नहीं है और आप अगर उसको नहीं रख पा रहे हैं, लगता है कि अब इसके बाद आपकी पत्नी ला-, लाने लायक नहीं रही है और वहाँ से वो अभी इस तरह की परिस्थितियाँ पैदा कर रही है कि अब आपको लगता है, आप इस निर्णय पर आ चुके हैं कि हम रिश्ता नहीं रख पाएंगे, मगर अगर पत्नी ने केस नहीं किए हैं तो इस वक्त आपका केस से निकलना बहुत आसान है। आपको सेक्शन 9 लगाना ही नहीं है। सेक्शन 9 क्यों लगाते हैं हम लोग? मेंटेनेंस ब्लॉक कर देंगे, लड़की को गलत साबित करने की कोशिश करेंगे, पर ये टाइम कंज्यूमिंग प्रोसेस होता है। या फिर आपके हालात परिस्थितियां पहले से इतनी अच्छी आपके फेवर में हो, आपके पास कुछ सबूत हों, तो उस स्थिति के अंदर आप सेक्शन 9 लगाकर भी पूरे केस में मजबूत रह सकते हैं। वैसे मजबूत रहते हैं, डिमोटिवेट होने की ज़रूरत नहीं है। और जिन्होंने सेक्शन 9 लगा भी दिया है तो यही वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि किस तरह से यही फॉर्मूला जो मैंने, जिनकी पत्नियों ने कोई केस नहीं लगाया और अपने घरों पर बैठी हुई है, वो भी सेक्शन 9 वाले लोग भी इसी चीज़ को कैसे फ़ायदे में ले सकते हैं। तो इसको लास्ट में देखिएगा, लास्ट में मैं आपको ये सॉल्यूशन सेक्शन 9 वालों को भी दूंगा जिनका केस ऑलरेडी एक दो साल से चल रहा है। अब मैं इस पे आता हूँ कि करना क्या है। देखिए, बंदी प्रत्यक्षीकरण हैबियस कॉर्पस एक ऑप्शन होता है जो संविधान के अनुच्छेद आर्टिकल 226 में आपको इसका प्रावधान मिलता है, इसका ऑप्शन मिलता है अपने किसी प्रियजन का अपहरण या जबरन किसी जगह उसको बंदी बना लेने के एवज में। और जो आपका सीआरपीसी का सेक्शन जो है 97, वो इसके अंदर आपको रास्ता देता है कि इसको लागू कराया जा सकता है 226 को, आर्टिकल को, उस सेक्शन 97 सीआरपीसी से। करना क्या है कि ये हाई कोर्ट में लगता है, आप हाई कोर्ट में जाके कंप्लेंट सीधा दर्ज कराइए, कोई ज़्यादा ज़रूरी नहीं है कि पुलिस में कंप्लेंट कराएं या फिर पुलिस को एक कंप्लेंट देकर आप डायरेक्ट हाई कोर्ट जा सकते हैं और हैबियस कॉर्पस वहीं से लगता है। और ये बहुत हार्ड कोर ऑर्डर होता है, मतलब इसके अंदर अगर आपके पत्नी को आपके ससुराल वाले लेकर नहीं आए तो पहले इसके अंदर वारंट निकलता है, सर्च वारंट निकलता है। अगर उसके बाद भी किसी तरह के उन्होंने सहयोग नहीं किया तो सीधा अरेस्ट वारंट होता है। तो एक बात समझ लीजिए कि इसके अंदर ये हैबियस कॉर्पस आपको पहले लगाना किस पे, अपने ससुराल वालों पे, भाई बहन माता पिता, यानी कि लड़की के ये चार पांच जो संबंध होते हैं जिनमें ब्लड रिलेशन होता है, उनके ऊपर आपको ये केस लगाना है। एक चीज़। दूसरी चीज़ ये है कि आपकी बीवी जब कोर्ट में आएगी तो पक्की बात है कि वो वहाँ आने के बाद ये उल्लेख करेगी कि मैं इनके साथ नहीं रहना चाहती। अब आप कहेंगे साहब ऐसे कैसे कह देगी, क्यों कहेगी, वो तो तैयारी करके बैठी है, ये है वो है। हाँ साहब बिल्कुल, पर यहाँ वो एक दुराहे पे खड़ी हो गई आकर, ऐसी परिस्थिति पैदा हो गई कि अगर वो आपकी बुराई वहाँ नहीं करेगी, अगर वो वहाँ पर कहेगी कि साहब मैं इनके साथ नहीं रह सकती, तो वो अपने माँ बाप को फंसा देगी। अगर आप ये सोच रहे हैं जैसे विशेषज्ञ लोग कहेंगे वो तो आ जाएगी, वो तो कह देगी कि मैं आ जाऊंगी, तो वो कहते ही अपने माँ बाप को फंसा रही है, क्योंकि कोर्ट ये कहेगा कि जब कोई विवाद ही नहीं था तो फिर आप रह क्यों रही थी। तो अगर वो नहीं भी कह रही है कि मैंने मेरे माँ बाप के दबाव में आकर या इनकी परेशानियों के परेशान करने पर मैंने अपने पति के खिलाफ कुछ ये एक्शन लिया या मैं जाके वहाँ रहने लग गई, वो नहीं भी कह रही है तो इनडायरेक्टली वो आने की स्वीकृति देते हुए अपने माँ बाप को फंसा देगी। दूसरी चीज़ यह है कि वो ये नहीं कहेगी, ये भी आप जानते हैं, क्योंकि ज़्यादातर लड़कियां ये जो एक्शन लेती हैं, घर से रूठ कर चले जाना पति के और अपने पीहर जाके बैठ जाना, ससुराल वालों को वहाँ से कोसना, परिवार वालों को भी मोटिवेट करना कि वो आपके घर वालों को आपको कोसना शुरू कर दें, तो ये सब काम पूरी प्लानिंग से, मुस्तैदी से और मिलजुल कर किया गया एक कर्म होता है। तो उस स्थिति में पत्नी अपने परिवार वालों को ही बचाना सही समझेगी, क्योंकि उसको हैबियस कॉर्पस क्वैश कराना है, यानी ख़त्म करवाना है। तो खारिज करवाने के लिए उसको यही कहना पड़ेगा कि साहब ये जो है ना व्यक्ति, मैं इनके साथ नहीं रह सकती, एक नंबर। दूसरा, मेरे माँ बाप के साथ मैं अपनी मर्जी से रह रही हूँ, दो नंबर।
तीसरा ये कि ये मुझे मारता पीटता है, जैसे वो ये कहेगी तो कोर्ट उसको कहेगा ये थाना नहीं है साहब, समझिए ये थाना नहीं है, तो आप हाई कोर्ट को थाने के लेवल पे मत लाइए, थाना यहाँ है और हाई कोर्ट यहाँ है, तो थाने में सब चल जाता है, कुछ भी झूठ मूठ जाके बोल देगी लड़की तो सब चलता है, ये मारा भी रेप भी किया, तीन सौ छिहत्तर सतहत्तर तक भी पहुंचा देती है लड़की बात, जबकि उसके कोई सबूत नहीं है उसके पास। हाई कोर्ट में ये चलता नहीं है। हाई कोर्ट में उसको जब बयान देना होता है तो यहाँ पर जो है इस परिस्थिति के लिए उसकी अपनी जवाबदारी तय की जाती है। ठीक है, आपका पति मारता है पीटता है, रिपोर्ट क्यों नहीं कराई, छः महीने आठ महीने एक साल भर से आप रह क्यों रही हैं, तब तो आपको ऑब्वियस है, पढ़ी लिखी है, एजुकेटेड है, आप एक ही बार में जाकर रिपोर्ट करवा देती, आप इतने टाइम से वहाँ बैठी क्यों हैं? फिर वो एक बहाना मारेगी कि साहब मैं तो रहना चाहती थी पर मैं क्यों क्या ये आने ही नहीं देते, तो फिर ये हेबियस कॉर्पस क्यों लगा रहे हैं, तो ये तो बनेगा ही नहीं। तो इस स्थिति में क्या होगा कि उसकी बात ठहरेगी नहीं, कोर्ट उससे सबूत मांगेगा, वो सबूत दे नहीं पाएगी, एक दिन से ज़्यादा का टाइम नहीं देगा कोर्ट, अगर ज़्यादा से ज़्यादा उस दिन नहीं दे पा रही तो ठीक है कल आप अपने सबूत ला के दिखा दीजिए, या इतने दिन में चार पाँच दिन के अंदर आप अपने सबूत ला के दिखा दीजिए, वरना हम निर्णय कर देंगे, ऑर्डर करेंगे आपको जाना है या नहीं जाना है। तो उस स्थिति में लड़की नहीं दिखा पाएगी। अच्छा, उसके जितने भी बयान जो अब तक उसने बोले वो सब ऑन रिकॉर्ड जाएंगे, यानी कि कोर्ट में दर्ज होंगे, ठीक है। तो वो सब बातें वहाँ दर्ज हो रही हैं कि मैं अपनी मर्जी से अपने घर वालों के साथ रह रही हूँ, ये मुसीबत हो जाती है, ये बुरी तरह से दोनों तरह से फंसने वाला काम हो जाता है। बोली आपका पक्ष तो घर वाले मरेंगे, नहीं बोली तो पूरे के पूरे केस खारिज करने जाए जैसी स्थिति बन जाएगी, आगे कोई फोर नाइन्टी एट डीवी की प्लानिंग चल रही है तो ब्लॉक हो जाएगी। अब समझिए इसके बाद क्या होगा कि जब वो यहाँ से अपने घर वालों का पिंड छुड़ाकर ले जा रही होगी तो आपको ये करना होगा कि जो बयान उसके जो दर्ज हुए हैं उनकी एक सर्टिफाइड कॉपी कोर्ट से निकलवा लेनी है, जो कि आराम से आपको मिल जाती है, या जजमेंट भी जो आपका आएगा उसके अंदर भी ये चीज़ का उल्लेख होगा। ऑर्डर, जजमेंट नहीं होता है इसमें, ऑर्डर होता है। जो भी होगा कि पत्नी ने आने से मना कर दिया, ठीक है, तो ये पूरी तरह से आधार बन जाता है आपके सेक्शन थर्टी वन ए का, जिसके अंदर साफ है कि बिना युक्तियुक्त कारण अगर औरत वहां रह रही है, ये दिख गया है बिना युक्तियुक्त कारण के, कह तो रही है मारा पीटा परेशान किया, सबूत नहीं दे रही, और बिना सबूत के कोर्ट नहीं चलता। तो ये जो काफ़ी लोग कहते हैं ना उसने ये कहा, वो तो ये कह देगी, वो तो वो कह देगी, कुछ नहीं होता, वो तो ये कह देगी, ये तो कह देगी, या वो जो खिचड़ी चलती है ना लोअर कोर्ट की और वो जो नीचे आपके थानों की, वो सब खिचड़ियाँ ठंडी हो जाती हैं हाई कोर्ट के अंदर। हाई कोर्ट में चलता है स्ट्रिक्ट मामला, और ये क्रिमिनल ऑफेंस में आता है बंदी प्रत्यक्षीकरण। तो जज इसको बहुत सीरियसली लेता है कि वो लड़की को भी बचाना चाहता है कि भैया जो ससुराल वाले हैं सॉरी उनको भी बचाना चाहता है, तो उस स्थिति में वो बिल्कुल चाहेगा कि एकदम ठोस कारण पैदा हो, तो ठोस कारण पैदा होगा, नहीं रहना चाहती। अब आप उसको ले जाके ऑन रिकॉर्ड जो दर्ज हुआ है उसको ले जाकर आप थर्टीन ए के अंदर वन साइडेड जो डाइवोर्स का ऑप्शन होता है वो लगा दीजिए। उसमें हो सकता है कि दो चार छः महीने लगे, पर क्योंकि वो सॉलिड बयान है, सबूत वो दे नहीं पाई है। अब एक बात और ध्यान रखिएगा, कुछ बातें ये निकल के आ रही होगी आपके दिमाग में कि वो फोर नाइन्टी एट डी तब भी लगा सकती है, बिल्कुल लगा सकती है, पर खड़े नहीं होंगे। पुलिस में लिखा है ले जाइए, ऑन रिकॉर्ड बोला है साहब, फोर नाइन्टी एट डी किया, ये तो बोल रही है, ऑन रिकॉर्ड इसके पास सबूत नहीं है, तो आप किस ग्राउंड पे लगा रहे हैं एफ आई आर। अगर वो कहती है कि साहब मेरे तो ये जो है एक सौ छप्पन तीन में लिखवा देती है या किसी तरह से सक्सेसफुल हो जाती है एफआईआर लॉन्च कराकर और चार्जशीट बनवाने में, तो चार्जशीट को क्वैश करा सकते हैं, एफआईआर को क्वैश करा सकते हैं, मतलब धूम धड़ाका हो जाने वाला है, बहुत जल्दी केस खत्म हो जाएगा। तो ये जो ऑप्शन है ये एक शानदार ऑप्शन हो सकता है, बजाय इसके कि आपको लंबा चलना पड़े। पैसा बचाओ भाई, Legal Eagle सिर्फ एक चीज चाहता है और जानता है कि लड़का बहुत मेहनत से पैसा कमाता है, लड़के घर वाले बहुत मेहनत से पैसा कमाते हैं, वो डूबने नहीं चाहिए, वो सही जगह पे लगने चाहिए और कम से कम लगने चाहिए। इसीलिए हम एंटीसिपेटरी बेल और बाकी की जो फर्जीवाड़े आपके साथ चलते हैं उन सब का घोर विरोध करते हैं। अभी तीन सौ सत्तर छिहत्तर में मैंने पांच लड़कों को बाहर निकाला है दोस्तों, रेगुलर बेल के अंदर, और यूपी के मैटर हैं तीन तो। तो आप बिल्कुल ना सोचें कि ऐसा होता है। इसके अंदर थोड़ा आपके अंदर की इच्छा शक्ति भी चलती है। हम तो बहुत फोर्स करते हैं, हम तो साथ लगे हुए हैं, पर उन लोगों को अपनी भी हिम्मत दृढ़ता दिखानी पड़ती है। पर हाँ ठीक है, हम तरीका बताते हैं, माइंडसेट करना सिखाते हैं। अब आते हैं सेक्शन नाइन लगा रखा है जिन लोगों ने, उनकी बात पे जिन्होंने सेक्शन नाइन लगा रखा है, आप अपनी बीवी के दो ऑप्शन हो जाते हैं कि अगर वो नहीं आ रही है रेगुलर कोर्ट में सेक्शन नाइन लगाने के बाद भी अवॉइड कर रही है, तो आप चौथी पांचवी, जहां थर्ड फोर्थ डेट पे एक्सपार्टी ऑर्डर होने का ऑप्शन हमेशा रहता है, यानी कि वो उसको वहां पर डिग्री पास कर दी जाती है। जब वो नहीं आ रही है तो उस स्थिति में आप सीधा हेबियस कॉर्पस लगा लें। अगर जज आपको सपोर्ट नहीं कर रहे हैं तो आप हेबियस कॉर्पस लगा दीजिए। तो उस स्थिति में भी यही जो बात मैंने कही वो सब बातें उसको कहनी पड़ेगी, क्योंकि वहां ठीक है उसने केस लगा रखे हैं, सब कुछ कर लगा रखे हैं ना, लाइए सबूत दीजिए। वहां इंस्टेंट होता है, हाथों हाथ फैसला, हाथों हाथ फैसला होता है ऑन द स्पॉट, कुछ नहीं है कल परसों पढ़ ले रोज लिंगर ऑन, खिंचता जाएगा खिंचता जाएगा, वहां कुछ नहीं होता, सीधा वो जो वहां बयान देगी, वो जो वहां बातें कहेगी मेरे पास सबूत नहीं है मगर इसने किया था, मैं कह सकती हूँ, कहने से क्या होता है, ये जज पूछता है, कहने से कुछ नहीं होता मैडम, सबूत से होता है। तो वही सारे रिकॉर्ड्स फिर ले जाके अपने केसेस में यूज कीजिए, फोर नाइनटी डी में डायरेक्ट उनको चैलेंज कर दीजिए। फिर आप देखिए दोस्तों, हर चीज़ का एक रामबाण उपाय होता है, हर चीज़ का एक एंगल है, हर चीज़ की एक सुविधा है, हर चीज़ का एक रास्ता है। और मैं आपको एक बात बता देता हूँ, मैं बार बार कहता हूँ, आज भी कह रहा हूँ, कोर्ट जेंडर बायस नहीं है, लॉ जेंडर बायस नहीं है। आपके आंखों पर चश्मा चढ़ा दिया गया है झूठ का, एक सफेद झूठ का, कि सुनते तो लड़की की है। बिल्कुल नहीं सुनते साहब, लड़ना सीखिए। मेरे पास जितने भी लोग आए आज तक, मैंने कभी उनको परेशान नहीं होने दिया। उनको अब मैं कुछ दिनों में मेरे वीडियोस में भी लेकर आ रहा हूं और वो बताएंगे कि नहीं सुनते लड़की की, आपको सिर्फ अपनी लड़ाई लड़नी आनी चाहिए। जब हवाएं आपके बुरी तरह खिलाफ हों, सारा संसार दुनिया आपके खिलाफ हो, उस टाइम अगर सिर्फ आप अपने साथ हैं तो आपको कोई नहीं हरा सकता, कोई भी नहीं। फिर हम भी तो आपके साथ हैं इस वक्त, तो अकेले नहीं हैं आप। दोस्तों लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दीजिएगा वीडियो को, अच्छा लगेगा कमेंट करके जाएंगे, हौसला बढ़ेगा।